दोस्तों, आचार्य Chanakya ने कहा था, ऐसी औरत कभी मां नहीं बनती। सुनकर आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी। Chanakya कहते हैं, ऐसी औरत हमेशा बांझ रहती है। अगर आपके भी नहीं है संतान तो ये जानकारी आपके लिए। दोस्तों, हम सभी इस बात को मानते हैं कि कोई विवाह तभी पूर्ण सुखी माना जाता है जब वो दाम्पत्य एक स्वास्थ्य संतान को जन्म दे। ऐसे में सफल और सुखद विवाह का पैमाना एक उत्तम संतान की प्राप्ति माना जाता है। ऐसे में संतान का ना होना समाज में कई बुरे विचारों को उत्पन्न करता है। एक सुखी जीवन को जीने के लिए संतान का होना उतना ही जरूरी है जितना पीने के लिए जल। पति पत्नी के बीच संतान के ना होने से सबसे बुरे दौर से एक औरत ही गुजरती है। साथ ही साथ उसके पति को भी अच्छा नहीं लगता। ऐसे में समाज ऐसे जोड़ों को बुरी नजरों से देखता है। लेकिन क्या आप जानते हैं आप संतान से वंचित क्यों हैं? इस बारे में अगर आप जानेंगे तो चौंक जाएंगे। ऐसे में आचार्य Chanakya कहते हैं, खासतौर से ऐसी महिला कभी मां नहीं बनती, रह जाती है संतान से वंचित। सुनकर डर जाओगे। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, पशुओं के नवजात पर अत्याचार। आचार्य chanakyaniti के अनुसार जो स्त्री किसी पशु के नवजात पर अत्याचार करती हो तो उसके कभी संतान नहीं होती। गरुड़ पुराण के अनुसार ऐसा भी माना जाता है कि जिस स्त्री के अगर संतान नहीं होती तो उसने अपने पिछले जन्म में बहुत पाप किए होंगे, अर्थात किसी पशु के बच्चे या मनुष्य के बच्चे पर अत्याचार किया होगा और इसी कारण भी स्त्री को संतान से वंचित होना पड़ता है। शास्त्र ये भी कहता है, जो बच्चों को पीड़ा पहुंचाता है और पशुओं के छोटे-छोटे बच्चों पर जुल्म करता है तो वो हमेशा संतान से वंचित रह जाता है। दोस्तों, नंबर टू, जो स्त्री पुरुष किसी पशु के नवजात बच्चे का मांस खाता है तो उसे अगले जन्म में संतान से वंचित होना पड़ता है। नवजात पशु पर जुल्म करना chanakyaniti के अनुसार व्यक्ति को उसी क्षण पाप लग जाता है, इसीलिए ऐसी गलती ना करें, अन्यथा पुरुष और महिला दोनों को बांझपन का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, नंबर थ्री, शास्त्र ऐसे में क्या कहता है जब पति पत्नी दोनों में किसी एक के कर्म बुरे हों।
दोस्तों, शास्त्र कहता है, जब कोई पुरुष अपने पिछले जन्म में या इसी जन्म में किसी नवजात को कष्ट पहुंचाता है, तब दोनों पति पत्नी में पुरुष को संतान सुख की प्राप्ति तो हो जाती है, लेकिन उस पुरुष की मृत्यु जल्दी हो जाती है, जिसके कारण उसे संतान का सुख नहीं मिल पाता। और वही महिला के लिए भी शास्त्रों में यही प्रावधान है। जब दोनों पति पत्नी में पति के कर्म अच्छे हों, ऐसे में शास्त्र कहता है, जब कोई महिला अगर अपने पिछले जन्म में या इसी जन्म में किसी नवजात को कष्ट पहुंचाती है तो उसे भी संतान से वंचित होना पड़ता है। या तो उसकी मृत्यु हो जाती है या उसे बांझपन का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में दोनों में से किसी एक को संसार छोड़ना ही पड़ता है, जो कि गरुड़ पुराण में बताया गया है। दोस्तों, नंबर फोर, संतान प्राप्ति के लिए करें ये उपाय। शास्त्रों के अनुसार जितना पूजा पाठ करके फल नहीं मिलता, उतना कर्म करके फल की प्राप्ति होती है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सच है। शास्त्र कहता है, संतान की प्राप्ति के लिए पुरुष और महिला दोनों को ही किसी पशु के नवजात बच्चे को दूध, भोजन खिलाना चाहिए और छोटे-छोटे बच्चों से प्रेम करना चाहिए। बच्चों को भोजन खिलाने से और प्यार करने से संतान की प्राप्ति अवश्य होती है। ऐसे में किसी भी जोड़े को लड़का और लड़की में कोई भी फर्क नहीं देखना चाहिए। ईश्वर जो संतान आपको देगा उसी में आपको खुश रहना चाहिए, फिर चाहे वो लड़का हो या लड़की। ईश्वर की बनाई हर चीज को आप सम्मान दें, इसी में आपकी भलाई है। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही कीमती है।